बच्चो हम कक्छा 11 वी जिसमें कि आर्थिक सुधार 1999 के बारे में हम समझाएंगे क्योंकि यह पहले एक बार आपको बताया जा चुका है लेकिन हम जो हैं प्रश्णुत्तर का लेकर चल रहे हैं और यह आपको कॉपियों में नोट करका आवश्यक है जिसी कि आपके नोट्स से आरंब किये गए जैसे कि 1991 भारती का अर्थिक संकट का सामना कर रहा था सरकारी राजस में अधिक संसरकारी विया में भारी उधारी को जन में दिया उन्हीं कि राश्टी रेनों सकल राश्टी उत्वान साथ प्रति सत्ता प्याज तक देने के लिए उस समय सरकाराज किम्तों में बढ़ने से दर्दोहरी होने से अंक में पहुच गई और संकट को और भी बढ़ा दिया इस तरह से घटिया प्रबंधन के कारण भी बहुत से सारजिंशित में उपक्रम घाटे को चल रहे थे और इस संकट के जबाब में सरकारी नीती की घोशना कर दिया था इ विष्व व्यपार संगठन का सदस्य होना क्यों आवश्यक है यह आई एम एफ और विष्व बैंक सिर्वण प्राप्ति के लिए या अन्य देशों के साथ मुप्त व्यपार करने के लिए विष्व व्यपार संगठन का सदस्य होना आवस्यक है और जो इसके सदस्य बने है उन्हें वैस्वीक्रित होने और विश्वयपार का लाब नहीं उठा सकता था उसी तरह से भारती रिजर्ब बैंक वितिचेत में नियंद्रग की भूमी का स्वेम में सुविधा प्रदान प्रदाता की भूमी का आदा करने में क्यों सुवार्दरग के भारति रिजर्ब् की भूमी का सुविधा प्रदाता की भूमी का लिए उसके ऊपरां सुविधा प्रदाता की भूमी का nevai जिसके व्याजद्रकं प्रपार बलों और निधारिद करने के लिए नियंत्रग के भूमिका में स्वेंग अधा करने का बड़ा परिवर्तन कि पहले यह एक नियंत्रग के रूप में आर बीआई खुद भ्याजत्य करता है लेकिन प्रबंद के नियन्त करता है और उसके उप्रांद सुवेधा कि भुहाई जिसकी बैच दर्म के प्रपार बलो और निधारित करने के लिए स्वतंतु कर दिदे गेए जिससे राधी करन के हम प्रतिस्परदा बढ़ गई और साथ यसाथ प्रबंद को जो बैंक के प्रबंदग हैं उनको नेरी लैटे की स्वतंत्तों स्वतंत्र और निदा पर किस प्रकार नियंत्रन रखता है जैसे रोकर किरासी करना उसका अनुपात निधारित कर देना के पास रखनी पड़ती है नगद आसुरक्षित निधारित करना उसे परी संपत्या एक बैंक के पास रखना होता है जैसे विदानिक तलल्ता अनुपात खहते हैं तललता अनुपात मतला है जिसको कि हम घटा वड़ा सकते हैं फिसर रजर बैंक की ब्याज की दर निर्धारित करता है विनिमयवेलों को चूट देता है मतलब वह पूर्टोप से निर्न लेता है फिर रोपयों के आप क्या समझत मंतलब जिसतर से कि एक दूसरे मोले मोड़ा हो जाना ही और मोले कहलाता है आयात महंगे हैं निर्यात सस्ते हो जाते हैं निर्यात बढ़ जाते हैं आयात कम हो जाते हैं इस तरह से विपार का संतुलन्डी ठीक हो जाता है फिर प्रसुल को क्यों लगाया जाते हैं प्रसुल को घरेल उन प्रसुल को जो है वह एकर है जिसको टम टैक्स भी बोलते हैं व प्रसुल्क सभावे उनकी वस्तु मेंगी हो जाएगी जैसे कि हमारी सस्ती रहेंगे और प्रमुक कारण कौन कौन से क्रिसी निवेशक में निवेश खेल रूची नहीं थी ऊन्हें भारत के लिए भी जर्वादिक उप्यों तो लगता है फिर सुधार प्रक्रिया में क्रिशी शेत्रक दुस्त प्रभावित हुआ लगता है क्यों। समाजिक निया और जनकल्यान के परिपेक्ष में भारत की आर्थिक सुधारों पर चर्चर करें। समाजिक निया और जनकल्यान के परिपेक्ष में परिपेक्ष में सर्चर करते हैं। लेकिन इसके निम्न कारण भी दे सकते हैं। क्रिसी को दुस्थ प्रभावित किया है। सुधार की अवधी में भी कमी आई है। मतलब क्रिसी शेत की तरब किसी तरह से ध्यान नहीं दिया गया। सुधारों के दुड़लब संसानुक गलत आवंटन। जो हमारे संसादन है। भारत जो चोटे उत्पादक विसाल अंतर राश्टी कंपनियों के साथ प्रतिस्तवाद पजाएं रखने में असा फल है। वहीं पर भारी नुकसान उठाना पड़ता है। जिन सारवजनी को चेत्र उपक्रमों का निजी करन ले गया है। कर्मचारियों के लिए रोजगार की स्थितियां भी बत्तर हो गई है। सुधारों में एक दोहरी अर्थ व्यवस्ता को जन्म दिया है। जिसमें कि विष्व इस्तर पर अस्पताल, असहनी सरकारी अस्पताल और विष्व इस्तर पर स्कूल, तंबो में चलाए जा रहे हैं स्कूल एक साथ देखे जा सकते हैं। और बहुराश्टी कंपनियां ने महात्पून शेत्र जैसे सिक्षा स्वास्त आधी को कोई निवेस नहीं किया है। यदि किया भी तो ऐसा जो भारत में अमीरवल के लिए हैं। फिर सुधार काल में अध्योगिक छेत्र के निवरासा जनक निश्पादन के क्या कारण रहे हैं। अध्योगिक छेत्र सुधार अध्योगिक निश्पादक सस्ते आयात करते हैं। पर बुनियादी रहाचे में भी कमी होती है जिसमें विजलिया पूर्तिया पर्याप्त बनी रहती है। विकार्सल देशों के रोजगारज के प्रतिकूल रात इसमें विजभी करन इस लिए अनूसट हो जाता है क्योंकि आप प्रशुल्क अवरोधों के कारण विक्षिट के बजार तक पहुंच नहीं है। धन्नवाद Area बच्चों ये कहा है प्रश्ण को तर लिखना आवश्यक है झाल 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 झाल